मिस फील्ड होने पर हार्दिक ने राहूल तिवतिया को दीगाली राहूल ने भी हार्दिक की जमकर खबर लेते हुए ड्रेसिंग रूब में जड़ दिये थपड मैच के दावरान गुजरात के खिलाडी आपस में ही क्यों लड़ने लग गए आखिर कियों लगी हार्दिक की क्लास पूरी खबर जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूले IPL अपने उस मुकाम पर पहुँच गया है जहां से कमजोर दिलवालों के लिए IPL वरजित है प्रदिन यहां हर्ट बीट बढ़ाने वाले मुकाबले हो रहे हैं मैच के साथ साथ खिलाडियों के आपसी नोग जोग भी हर रोज देखने को मिल रहे हैं कल गुजरात और पंजाब के मुकाबले के बीच कुछ ऐसा ही हार्दिक पांडिया और राहूल तेवतिया के बीच हुआ राहूल ने एक मिस फिल्ड की जिससे गुजरात के कप्तान हार्दिक पांडिया ने एक्रसिव रूप दिखाते हुए राहूल को गाली दे दी जिसके बाद दोनों के बीच बहस बढ़ गई जब वो ड्रिसिंग रूम में गए तो वहां राहूल ने हार्दिक की जम कर खबर ली हार्दिक ने भी अपनी गलती के लिए माफी मांगी बात करें मैच की तो पंजाब ने गिरते समलते 133 रन का टारगेट रखा जिसे पाने के लिए गुजरात को अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ी सुबमन गिल की 66 रन की सांदार पारी के बावजूद भी या मुकाबला आखरी ओवर तक गया जहां दो गेंद पर 4 रन चाहिए था और फिर राहूल तेवतिया ने चौका मारकर गुजराक को 6 विकेट से जिता दिया जिसके बाद खुस होकर हार्दिक ने राहूल को गले लगाकर दो बारा से माफी मांगी दोस्तो हार्दिक एक अच्छे कापतान है या नहीं कमेट करके ज़रूर बताएं और क्रिकेट से जुड़ी ऐसी ही खबरों के लिए हमारे चैनल स्पोर्ट्स मसाला को सस्क्राइब कर लें